आज हैं जो हमारे राष्टिय संजोजग है मानवर वामन में स्राम साहब उनके निर्देशा अनुसार हम लोग यहां पर एक अत्रित हुए हैं एनर्सी नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजेन और सिएबी सिटीजेन अमेंडमेंट बील के खिलाप में पांसो पचास जिलो तिन हजार अनुमनोलों में धर्ना परदर्शन आयोजित किया गया है जिसके आलोक में आज हम लोग यहां पर एक अत्रित हुए हैं और एंगाबाद में और एनर्सी और सिये भी ला करके यह CSTOBC को मुसल्मानों के साथ लडाना चाहती है यह संदेश हम मुल्निवासी बहुजन समाज के लोगों को देना चाहते हैं कि इससे केवल मुसल्मानों को ही नुकसान नहीं है यह CSTOBC भी इस बील से बंचित रह जाएंगे 19 लाख आबादी का यह मामला है जो केंद्र सरकार का जो जन विरोधी निती है उसके खिलाप हम यहां पर धर्ना परदर्सम दे रहे हैं सत्ता पर नियंतृत कबजा है तो लोग जो मनसो कर रहे हैं सम्विधान के विरोध में फैसला ले रहे हैं तो जब हम सत्ता पर काभिज होंगे तो हमारे समय में भोटर आईडी काड आधार काड यह सम नहीं होगा हमारे समय में DNA काड ही होगा बाबा सायब ने सम्मिधान बनाया वो सम्मिधान का हथ किसी भी लोगों को पचासी परसेंट लोगों को मिलने नहीं जा रहा है जिस तरह सरकार ने फैसला लिया है वो हमारे हथ के खिलाफ है और हथ की लड़ाई के लिए हम हमेशा लड़ते हैं लड़ेंगे और लड़ते र पायम है और समिधान के बीरोध में हर फैसला लिया जा रहा है यह साबिच होता कि कहीं ने कहीं उनको संका हो गई है कि हम ही विद्यशी हैं और इसके बजह से हुँ अपने आपको छुपाने के लिए हर्मेशा सर्यंत्र करते रहते हैं तुकि अभी दिनों जादों जी बता र कि अपने समाज को यह कहेंगे इस धार्ना के माध्यम से कि जो यह है एनर्सी और सीजेबी बील जो लाया गया है यह मुसल्मानों की विरोध में नहीं है बलकि हम हमारे समाज के जो हिंदू कि में कहे जाने वाले जो लोग यह सीच्टी ओवीशी के लोग है उनके विरोध म है और मुसल्माने को टार्गेट करके हमको जो उपर अत्याचार करने के लिए यह है नीती को लाया गया है साथियों नैशनल जन्मंच को सबस्क्राइब करें साथ ही बेल आइकन की घंटे को बजाएं